दिल्ली के सिरी 4 ऑडिटोरियम के पास एक लड़के और एक लड़की को अज्ञात शख्स ने पीछे से गोली मार दी। वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी ने खुद को भी गोली मार ली। तीनों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वारदात बीती रात करीब 9:45 की है। किसी ने दिल्ली पुलिस को फोन पर घटना की जानकारी दी। पूरा मामला क्या है इसका हालांकि अभी तक पता नहीं चल पाया है।
इनिशियली घटना यही है कि दो जो इंजर्ड हैं वो आइडेंटिफाइड हुए हैं, एक काजल जतिन सरकार और एक लेडी है उनके साथ। ये दोनों आइडेंटिफाइड है, बाकी लोगों की आइडेंटिटी अभी फिक्सअप नहीं हुई है। एक जन और जो है और किस कारण से हुई है जब तक उनका स्टेटमेंट नहीं रिकॉर्ड होगा बताया नहीं जा सकता। काजल जतिन सरकार जो है वो आइडिया नेटवर्क में काम करते हैं नोएडा में। बस अभी इतनी ही जानकारी मिल पाई है।
अब आपको दिखाते हैं समाज को आईना दिखाने वाली खबर, वो खबर जो आपकी आंखें खोलने के लिए काफी है। बेटियां बोझ नहीं है, वो भी समाज में सम्मान की हकदार है। हमीरपुर में बहू को बेटी पैदा होने पर सास ने ऐसा तोहफा दिया, देखने वाले भी दंग रह गए।
बेटी अब नहीं है बोझ, बेटी के जन्म पर कार गिफ्ट। कहीं देखा है ऐसा जश्न? ये तस्वीरें गवाह हैं कि हमारा समाज अब बदल रहा है और अब बेटियां न केवल परिवार की रौनक हैं बल्कि उसका गुरूर भी हैं। शायद इसलिए उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में एक नन्ही परी के जन्म पर परिवार ने ऐसा जश्न मनाया कि उसकी चर्चा दूर दूर तक हो रही है। लोग उसकी मिसालें देते नहीं थक रहे। जी हां, हमीरपुर में बेटी के पैदा होने पर एक सास इतना खुश हुई कि उन्होंने बहू को एक कीमती कार तोहफे में दे दी। स्वास्थ्य विभाग में निरीक्षक रह चुकी प्रेमा देवी के घर जब लक्ष्मी आई तो मानो उनकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। उनके पड़ोसी बताते हैं कि बहू खुशबू ने जब बेटी को जन्म दिया तो उन्होंने एक पार्टी भी दी और ऐलान किया कि वो दिवाली पर अपनी बहू को एक कार भी तोहफे में देंगी, और उन्होंने दी भी। और जैसे ही ये गिफ्ट बहू को मिला तो उनकी खुशी का ठिकाना ना रहा और वो अपने आंसू को ना रोक सकी।
हमारी मम्मी ने दी है हमारी वाइफ को बेटी पैदा होने की खुशी में।
एक सास ने अपनी बहू को गिफ्ट किया कि किस उससे देख रहे हो, नजरिए से देख रहे हैं आप?
बड़ा अच्छा है, वो खुशी में उन्होंने दिया है तो अच्छी नज़र से देखेंगे, अच्छा लग रहा है। और हमारे यहाँ एक्चुअली में घर में काफ़ी समय से बच्चा नहीं हो रहा था। हमारे बड़े भाई हैं और बड़ा दुर्भाग्य है कि ये खुशनसीबी नहीं प्राप्त हुई उनको। तो करीब 20 साल के इंतज़ार के बाद बच्ची ने जन्म लिया।
मैं भी यही कहना चाहूँगी कि लड़की के होने के जो मतलब पेट में ही मार देते हैं बच्चे को, वो ऐसा ना करें जैसे मेरे सास ने किया है। लड़की के होने पे सभी लोग खुश होते हैं। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी। हमें बहुत मेरी माँ की तरह है, मैं उनकी बेटी की तरह, हम लोगों में ऐसा ही प्यार है।
औरैया की रहने वाली प्रेमा हमीरपुर में अपने बेटे और बहू के साथ रहती हैं। वो कहती हैं कि बेटी को गर्भ में मारने की बुराई तभी खत्म होगी जब बहू को अपनी बेटी माना जाए और ऐसी सोच से ही परिवार खुशहाल होगा। जाहिर है कि प्रेमा देवी की ये पहल बेटियों को बचाने और उन्हें परिवार और समाज में सम्मान दिलाने की दिशा में किसी मील के पत्थर से कम नहीं। और अगर हर परिवार ऐसे ही सोचने लगे तो वो दिन दूर नहीं जब सरकारों को बेटियों के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी योजनाएं चलाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हमीरपुर से रविंद्र निगम के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, इंडिया 24/7।